हालो गाईज पर लोग नितीजी मटी दीज तो गाईज आज आज हम बात करेंगे टीन चॉइस 2019 के बारे में बात करेंगे कुछ हैस्ट अपडेट के बारे में और वीडियो की एंडेंग में रिलीजिंग डेट कंफर्म हो चुकी ब्लैक पेंथर और गार्डें दे गेलेक्सी की तो वीडियो को पूरा देखेंगे का अपडेट काफी ज्यादा कमाल के हैं तो सबसे पहले बात करते हैं इस एवेंट के बारे में तो यह यूटूब पर लाइवाय था फॉक्स चैनल पर जो की पूर एवेंट मैंने देखा और देन इसमें जो बिनर की गोशना करी गई है रॉबर डॉनी जूनियर को एजा आइरन में रोल के लिए जी हां बेस्ट एक्टर का अवार्ड बहुत बड़ी बात है देन मैं तो कौफी चाहते हैं और उसी के साथ बेस्ट विलिन का रोल मिला है जो रोलिंड को एजा थैनोस के रोल के लिए चुकि काफी कमाल का था और बेस्ट साइन फिक्षन का अवार्ड मिला है अलादिन मूवी को जी हां यह बेस्ट साइन फिक्षन मूवी है तीन चॉइस अवार्ड की तरब से देन उसी के साथ बेस्ट समर मूवी को अवार्ड मिला है स्पाडर में फार्फ रम होम को और बेस्ट एक्टर को अवार् में सबसे पहले देखने को मिलेगी उसी के साथ 6 माई 2022 को confirm हो चूगी है Garden Day Galaxy Vol. 3 और possibly काफी जाद रूमर आ रहे है कि Rocket इस मूवी में मर जाएगा सिर्फ इसलिए क्योंकि ये 20 साल तक ही जी सकता है Godzilla vs. Kong की finally एक image revealed हुई है जो की काफी जाद कमाल की लग रही है ये movie release होगी 2020 को वसी के साथ एक last update है आखरी वो है Batman हो सकता है Society Squad movie में जो की James Gunnay अपने screenshot पर दिखाया है और confirm भी करा है जो की उन्होंने अभी हाली में Instagram पर डाला है वसी के साथ Thor 4 में Kork का role और भी जादा confirm हो जाता है और ये extra large में भी देखने को मिलेगा तो guys कैसा लगा अपडेट कैसा लगा वीडियो अगर आप ये वीडियो यूटूब पर देखे तो पर चैनल को सब्सक्राइब करें फेस्बूक पर देखे लिए मैं कुछ वीडियो पसांदा है तो भी लाइक हमें शेकर जोबन इस वीडियो को नहीं देखे हो या दोस्पे धैन उसके हाथ मारो या पैर मारो पर और कुछ मत मानना बाबाए जारो